नमस्कार दोस्तों, ISMART STUDY के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। I hope कि आप सब ठीक होंगे। तो आरम्भ BATCH में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत कर रहा हूं। इससे पहले हमने हिमाचल प्रदेश सामान्य ज्ञान में बिलासपुर के बारे में पढ़ा था, बिलासपुर के भूगोल के बारे में, उस, उसके इतिहास के बारे में, फिर मंदिरों के बारे में भी पढ़ा था, उसकी अर्थव्यवस्था के बारे में भी थोड़ा सा जाना था, और साथ ही में हमने क्या किए थे, जो हमारे प्रश्न बनते थे जितने भी, वो सारे हमने पढ़े थे। तो बिलासपुर को ख़त्म करने के बाद जो आपकी आज की वीडियो होगी, आपका जो आज का लेक्चर होगा वो चंबा ज़िले के ऊपर होगा। <clears throat> तो उसमें इसमें सबसे पहले हम इस वीडियो में चंबा ज़िले का जो है भूगोल के बारे में चर्चा करेंगे। अगली वीडियो में हम चंबा ज़िले के इतिहास के बारे में चर्चा करेंगे, और अगर समय लगा तो उसके बाद हम चंबा ज़िले से जितने भी आपके प्रश्न बनेंगे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो चलिए करते हैं शुरू। तो हिमाचल प्रदेश के उत्तर पश्चिम में स्थित है। तो मैंने आपको बता दिया था पीछे, अगर आपने बिलासपुर जिला पढ़ा होगा तो मैंने बता दिया था कि आप डायरेक्शन किस तरह से करेंगे। तो मैंने कहा था कि देखो उत्तर पश्चिम है ना, उत्तर पश्चिम मतलब कि इस साइड को हमारा चंबा जिला है। उत्तर पश्चिम मतलब इस तरफ को हमारा क्यों है, क्यों ही हम दिशा में पूर्व और पश्चिम को मुख्य रूप से मानते हैं, या मतलब उत्तर और दक्षिण को हम क्यों मानते हैं, क्योंकि चुंबक के इसके पीछे थोड़ा सा लॉजिक है, मैंने बिलासपुर में बताया था। अगर आपने नहीं देखा हो वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो देख लिया हमने कि हिमाचल प्रदेश के उत्तर पश्चिम में स्थित है। <clears throat> अगर आपके पास मैप होगा तो हिमाचल प्रदेश का मैप देख लीजिएगा, नहीं तो बीस पच्चीस रुपये का मैप मिलता है, मैप खरीद लीजिएगा। बाकी सीमा की बात करें तो चंबा जिले की सीमा जम्मू कश्मीर से, ठीक है, ये तो लगी राज्य से, फिर लाहौल स्पीति और कांगड़ा से भी इसकी सीमा लगती है, ठीक है। यहाँ तक किसी को कोई दुख नहीं होना चाहिए, कोई दर्द पीड़ा नहीं होनी चाहिए। पर्वत श्रृंखलाओं की अगर हम बात करते हैं चंबा ज़िले में, <clears throat> तो चंबा ज़िले में बहुत सारी आपको मिलेंगी। अगर आप किताब उठाएंगे ना दोस्तों, मैं एक बार फिर से बता रहा हूँ, जगमोहन बलोखरा के ये थोड़े से नोट्स हैं। अगर आप चाहे जगमोहन बलोखरा या जो भी आपकी आकाश दर्पण है वो उठाएंगे तो आप थोड़ा किताबों में ही कैद रहेंगे, किताबों के पेज ही बदलते रहेंगे। इसलिए जितना आपको नोट्स में मिल रहा है आप नोट्स को पढ़िएगा, क्योंकि ये नोट्स जगमोहन बलोखरा और जो है आकाश दर्पण को मिलाकर बनाए गए हैं। तो <clears throat> जो बताया जा रहा है एज द पॉइंट पढ़िएगा। देखिए, सबसे कम ऊंचाई वाली शिवालिक पर्वत, तो मतलब शिवालिक पर्वत हमारा वहाँ पर पड़ता है, तो सबसे कम ऊंचाई वाली जो शिवालिक पर्वत है वो कौन सी है हमारी, वो हमारी हाथीधार है। हाइट की बात करें तो सोलह सौ पंद्रह मीटर इसकी हाइट है, ठीक है। इतना याद रखिएगा कि हाथीधार हमारी कहाँ पर है, चंबा में। सबसे कम ऊंचाई वाली शिवालिक पर्वत है और इसकी हाइट कितनी है आपकी, सोलह सौ पंद्रह मीटर।
बाकी अगर और बात करें तो हाथीधार और धौलाधार के बीच का क्षेत्र हमारा व्यास घाटी कहलाता है। पूछा जाएगा व्यास घाटी कहाँ पर है, तो आपको बता देना है, क्योंकि आप लोगों ने अब पढ़ रखा है, व्यास घाटी हमारी चंबा में है। किन किन जो है मतलब पर्वत श्रृंखलाओं के बीच में, हाथीधार और धौलाधार के बीच में हमारी व्यास घाटी है। व्यास घाटी की एक थोड़ी सी अपनी खासियत है कि इसमें एक साल में दो फसलें उगती हैं। कौन कौन सी उगती है इससे आपको कोई लेना देना नहीं है। <clears throat> अगर बात करें कि जैसे हाथीधार और धौलाधार के बीच का क्षेत्र हमारा व्यास घाटी कहलाता है, उसी तरह से पांगी और जास्कर के बीच का क्षेत्र हमारा चिनाब घाटी के नाम से जाना जाता है। यहाँ तक किसी को कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। और देखते हैं, पीर पंजाल श्रृंखला को पांगी श्रृंखला के नाम से भी जानते हैं। यह श्रृंखला चंबा को दो भागों में बांटती है। पूछा जाएगा कि कौन सी पर्वत श्रृंखला चंबा को दो भागों में बांटती है, तो पीर पंजाल श्रृंखला हमारी चंबा को दो हिस्सों में बांटती है, जिसे पांगी श्रृंखला के नाम से भी जाना जाता है। <clears throat> पीर पंजाल की थोड़ी सी और खासियत देख ले तो पीर पंजाल जो है बड़ा भंगाल से चंबा में प्रवेश करती है। और अगर हम डीपली जाएं तो आप देखेंगे जम्मू चंबा की सीमा हमारी किससे लगती है, जम्मू कश्मीर से लगती है। जम्मू और चंबा की सीमा पर हमारी कौन सी धार है दोस्तों, दगानी धार स्थित है चंबा और जम्मू के बीच में। ये पॉइंट याद रखिएगा, हिमाचल प्रदेश के किसी भी एग्जाम की में आपके लिए बहुत फायदेमंद है। तो ये पर्वत श्रृंखलाओं के बारे में हमने पढ़ लिया। तो अब दर्रों के बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं। दर्रे की बात करें चंबा में आपके जालसू दर्रा, साच दर्रा, कुगती दर्रा, पौंडरी दर्रा, यहाँ पर पौंडरी होगा, पौंडरी दर्रा और बसुधन दर्रा, ये हमारे पांच दर्रे मुख्य रूप से चंबा में है। ठीक है, पर्वत श्रृंखलाएं देख ली, दर्रे देख लिए। अब बात करते हैं नदियों की। तो चंबा में कौन कौन सी नदियां हैं, तो हमारी चिनाब नदी चंबा में ही है। अगर चिनाब का चिनाब की बात करें तो ये प्रवेश हमारी थिरोट नामक एक स्थान है, तो थिरोट से प्रवेश करती है। निकलती कहाँ से है, तो ये दोस्तों निकलती जम्मू कश्मीर के संसारी नाला से है। <clears throat> जम्मू कश्मीर से निकलती है और किस जगह से, संसारी नाला से निकलती है। ठीक है, चिनाब के बारे में देख लिया। अब रावी के बारे में बात करते हैं। रावी नदी हमारा बड़ा भंगाल से निकलती है और इसकी सबसे बड़ी सहायक नदी हमारी कौन सी नदी है, सिउल नदी है। तो पूछा जा सकता है कि चंबा में रावी नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है, तो हमारी सिउल नदी। आगे देखते हैं घाटियों की बात करें तो जो हमारी घाटियां हैं, रावी घाटी, चंद्रभागा घाटी मुख्य रूप से, बाकी छोटी मोटी घाटियां तो बहुत होती है, मुख्य रूप से हमारी रावी और चंद्रभागा है। एक और क्वेश्चन आपका बन सकता है कि भटियात और सिहुता, भटियात और सिहुता मतलब चंबा की सबसे उपजाऊ घाटियां कौन सी है, तो भटियात और सिहुता हमारी चंबा की चंबा की सबसे उपजाऊ घाटियां हैं। ठीक है, घाटियां देख ली, दर्रे देख लिए।
पर्वत श्रृंखलाएं देख ली। तो अब हम झीलों के बारे में देखते हैं। झीलें तो मणिमहेश झील, मणिमहेश झील हमारी कहाँ पर है? चंबा में है। गड़ासरू झील भी हमारी चंबा में ही है। खजियार, महाकाली, लामा, ये सारी झीलें हमारी कहाँ पर है? चंबा में है। और आपको कमेंट बॉक्स में इतना ही बताना है कि इन झीलों में से कौन सी झील प्राकृतिक है और कौन सी झील हमारी मानव निर्मित है। तो चंबा के भूगोल में दोस्तों इतना ही। बाकी अगर आपको कुछ समस्या होगी तो आप व्हाट्सएप में पूछ सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप आपके लिए बना हुआ है। तो I hope कि वीडियो पसंद आई होगी। इसी कामना के साथ कि आपका दिन शुभ बीते। जय हिंद, जय भारत।